आज हम आपको बताएंगे हिंदू धर्म में कैसे शुरू हुआ मूर्ति पूजन का विधान। जैसे कि हम सभी जानते हैं, ramayan और महाभारत काल में भगवान और देवता दोनों ही धरती पर आते रहते थे। यह बताया जाता है कि ramayan काल में प्रमुख रूप से सूर्यदेव अथवा महादेव का पूजन किया जाता था और श्री krishna के काल में नाग, यक्ष व इंद्र की पूजा की जाती थी। जहाँ से अब सवाल उठता है कि कब से मूर्ति प्रथा का चलन चालू हुआ, तो मुख्य रूप से हिंदू धर्म में मूर्ति प्रथा का प्रचलन पूर्व आर्य काल अथवा वैदिक काल से ही चल रहा है। और अब सवाल उठता है, मूर्ति पूजन की प्रथा कैसे चालू हुई? तो मूर्तियां बनाने वालों के बारे में इतिहासकार बताते हैं कि तीन तरह के लोग उस वक्त मूर्तियां बनवाते थे। एक तो वो जो वास्तु और खगोल विज्ञान के जानकार थे, उन्होंने तारों और नक्षत्रों के मंदिर बनवाए। दूसरे वो जिन्होंने अपने पूर्वजों की याद में मूर्तियों का निर्माण करवाया, अथवा तीसरे वो जिन्होंने अपने अपने देवता को मन में ही गढ़कर उनकी मूर्तियां अथवा मंदिर बनवाए। और तभी से मूर्ति पूजन की प्रथा चली आ रही है। और यह केवल एक पत्थर की मूर्ति की पूजा नहीं, हम सबकी आस्था का प्रतीक है। तो फिर मिलेंगे एक नई rahasya के साथ।